Drishti IAS के Audio Article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का Audio Article द हिंदू में प्रकाशित लेख need better planning for urban spread तथा द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख बिग सिटी ब्लूज के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के भूगोल खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करें। शहरी नियोजन। हाल ही में केरल में आई विनाशकारी बाढ़ और कुछ समय पहले दक्षिणी मुंबई के सिंधिया हाउस में लगी भीषण आग ने नीति निर्माताओं को एक समन्वित शहरी नियोजन की आवश्यकता पर फिर से सोचने के लिए मजबूर किया है। बात चाहे Centre for Science and Environment द्वारा चौदह शहरों के प्रदूषण संबंधित किए गए सर्वेक्षण की हो या फिर विभिन्न प्राकृतिक आपदाओं के कारण शहरों के बुरे तरीके से प्रभावित होने की, इनके ठोस समाधान के लिए एक शहरी नियोजन की ज़रूरत काफ़ी समय से महसूस की जा रही है। इसी को देखते हुए हम आज के लेख में शहरी नियोजन के कमज़ोर पक्षों पर प्रकाश डालने के साथ साथ उसके बेहतर प्रबंधन से संबंधित तथ्यों पर भी नज़र डालेंगे। आइए अब देखते हैं कि शहरी नियोजन क्या है और भारत को एक व्यापक और एकीकृत शहरी नियोजन की आवश्यकता क्यों है। गौरतलब है कि शहरी नियोजन एक प्रक्रिया है जिसके तहत लोकल लेवल पर रेगुलेशन और सीधे हस्तक्षेप के द्वारा शहर के विकास से संबंधित विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित किया जाता है। इसकी सहायता से निवासियों की मोबिलिटी, गुणवत्तापूर्ण जीवन और धारणीयता जैसे उद्देश्यों को पूरा किया जाता है। शहरी नियोजन आज के इस बढ़ते शहरीकरण का एक महत्वपूर्ण पहलू हो गया है। हम जानते हैं कि इस समय भारत तीव्र नगरीकरण की प्रक्रिया से गुजर रहा है। The UN urbanisation prospects 2018 report के अनुसार भारत की जनसंख्या का करीब चौंतीस फीसदी हिस्सा शहरी क्षेत्रों में निवास करता है। इसमें 2011 की जनगणना की तुलना में तीन फीसदी की वृद्धि दर्ज की गई है। मेगा साइज अर्बन क्लस्टर की संख्या कई वर्षों से स्थिर बनी हुई है, जबकि स्मॉलर अर्बन क्लस्टर की संख्या तेजी से बढ़ रही है। आपको बताते चलें कि मेगा साइज अर्बन क्लस्टर उन्हें कहा जाता है जिनकी जनसंख्या 50 लाख से ऊपर होती है। नगरीकरण में हो रही इस वृद्धि के कारण शहरों की डिमांड सप्लाई अंतर में भी बढ़ोतरी हो रही है। यह अंतर आवास के अलावा जल, स्वच्छता एवं सफाई, परिवहन और संचार सेवाओं में भी दिखाई देता है। गांवों और शहरों के बीच सुविधाओं को लेकर जो अंतर देखने में आता है, उसके कारण गांवों से शहरों की ओर प्रवासन होता है ऐसे में जहां एक तरफ सवाल है कि क्या ये शहरी क्षेत्र नए निवासियों को आत्मसात करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हम यह भी देखते हैं कि भारत प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित क्षेत्रों वाला देश है। भारत के ग्रामीण तथा शहरी दोनों ही इलाके इन आपदाओं के प्रति सुभेद्यता रखते हैं, लेकिन भारतीय शहर ज़्यादा जनसंख्या घनत्व के कारण इन आपदाओं के प्रति अधिक सुभेद्यता रखते हैं। हर आपदा तेजी से हो रहे शहरीकरण की प्रक्रिया में हुई गलतियों को उजागर कर देती है। इन समस्याओं को देखते हुए देश के शहरों के लिए एक ठोस शहरी नियोजन की आवश्यकता है, जिसमें वैज्ञानिक और तार्किक दृष्टिकोण पर आधारित मास्टर प्लान की व्यवस्था की गई हो। आइए अब देखते हैं कि खराब शहरी नियोजन किस प्रकार शहर में आपदा एवं विभिन्न गंभीर परिस्थितियों को जन्म देता है। हम देखते हैं कि जनसंख्या का बढ़ता दबाव शहरों के विकासात्मक कार्यों पर भी दबाव डालता है। मानवीय ज़रूरतों को पूरा करने के लिए किए गए कार्य बुनियादी पारिस्थितिकीय तंत्र पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, जिनकी क्षतिपूर्ति करना एक समय सीमा के बाद संभव नहीं हो पाता। साथ ही शहरी नियोजन में व्याप्त कमियां इन आपदाओं को और गंभीर बना देती हैं। गौरतलब है कि शहरी नियोजन मास्टर प्लान या डेवलपमेंट प्लान पर आधारित होते हैं। ये प्लान भूमि उपयोग पर भी आधारित होते हैं, यानी विभिन्न मानवीय गतिविधियों के आधार पर भूमि को कई वर्गों, मसलन रेसिडेंशियल, कमर्शियल, ट्रांसपोर्टेशन, पब्लिक और गवर्नमेंट ऑफिस इत्यादि में बांटा जाता है। इन योजनाओं को संबंधित राज्य विधायिका से मंजूरी प्राप्त होती है, जिन्हें लगभग 20 से 25 वर्षों की अवधि में पूरा करना होता है। लेकिन ये मास्टर प्लान फंड की कमी के कारण ठीक ढंग से लागू नहीं हो पाते। देश की वर्तमान शहरी नियोजन व्यवस्था के साथ महत्वपूर्ण चिंता यह है कि यह भूमि उपयोग के पुराने तरीकों पर आधारित है। हमें इससे आगे बढ़ते हुए ऐसी योजना और प्रक्रिया को अपनाना होगा जो लोगों की ज़रूरतों के मुताबिक हो। आपको बता दें कि शहरी नियोजन और स्थानीय शासन के बीच आपसी तालमेल का न होना भी हमारी नियोजन प्रक्रिया की एक बेसिक कमी है। हालांकि चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन में शहरी और स्थानीय सरकारों को सशक्त बनाने की बात कही गई थी ताकि वे सेल्फ गवर्नमेंट संस्थान के रूप में कार्य कर सकें, लेकिन शहरी नियोजन के संबंध में उनकी प्रभावशीलता अभी भी सीमित है। उन्नीस सौ पचासी में केंद्र सरकार मॉडल क्षेत्रीय और शहर नियोजन एवं विकास कानून लेकर आई थी, पर ज़्यादातर राज्य अपने नियोजन कानूनों में इसके प्रावधानों को शामिल करने में नाकाम रहे हैं। दूसरी तरफ भारत में मोटराइजेशन यानी मोटर वाहनों की संख्या अपनी विस्फोटक स्थिति में है। सड़क परिवहन ग्रीन हाउस गैसों में बढ़ोतरी का बड़ा कारण बना है। दरअसल शहरी आवागमन द्वारा पार्टिकुलेट मैटर और नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे टॉक्सिक उत्सर्जन में वृद्धि हुई है। ऐसे में शहरी नियोजन का कुप्रबंधन शहरी ताप द्वीप एवं प्रदूषण की मुख्य वजहों में से एक बनता जा रहा है। डब्ल्यू एच ओ और यूएन हैबिटेट के एक अध्ययन से पता चला है कि शहरों की इमारतों और घरों के बल्बों, एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर और वाटर कूलर इत्यादि के इस्तेमाल से शहरी इलाकों के तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो जाती है। स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों पर गौर करें तो स्लम पुनर्वास प्राधिकरण द्वारा बनाई गई बसावटें और बहुत छोटे घर जहां दिन की रोशनी और हवा का संचार सुचारू रूप से नहीं हो पाता, वहां टीबी जैसी बीमारियों का फैलाव देखने को मिलता है। यह तथ्य साबित करता है कि टीबी जैसी बीमारियों की वृद्धि एवं कमी में हाउसिंग की डिजाइनिंग महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। प्रदूषण के कारकों के अलावा भवनों में आग लगना एवं विभिन्न शहरी अवसंरचनाओं और बिल्डिंग्स का गिरना भी शहरी नियोजन के कुप्रबंधन को दर्शाता है। बढ़ती जनसंख्या की आधारभूत जरूरतों को पूरा करने के क्रम में भवन निर्माण संबंधी विभिन्न मानकों और नीतियों का अनुपालन सही तरीके से नहीं हो रहा है। आमतौर पर भवनों के डिजाइन में अग्नि सुरक्षा संबंधी प्रावधान ही नदारद रहते हैं। फायर डिपार्टमेंट के पास भी आग के खतरों का आकलन करने के लिए तकनीकी ज्ञान का अभाव होता है। संबंधित विभाग शायद ही अग्निशमन अनुभव के आधार पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी करते हैं। अब अगर हम आपदाओं पर नज़र दौड़ाएं तो कैग ने 2005 की चेन्नई बाढ़ को मानव निर्मित आपदा घोषित किया था। कैग की रिपोर्ट के अनुसार चेम्बरमबक्कम झील से अंधाधुंध पानी छोड़े जाने के कारण अड्यार नदी पर जल का दबाव बढ़ा, जिससे शहर एवं उपनगरों में बाढ़ आई। नदियों का तलछटीकरण नहीं होना भी इसकी प्रमुख वजहों में से एक था। इसी प्रकार 2014 में जम्मू कश्मीर में बाढ़ का कारण भी झेलम नदी के किनारे शहर का अनियोजित विकास था, जिसने आपदा के स्तर में बढ़ोतरी ला दी। जम्मू कश्मीर का आपदा प्रबंधन तंत्र भी अल्पविकसित अवस्था में है एवं इसके पास कोई बाढ़ पूर्वानुमान तंत्र भी नहीं है। एक रिपोर्ट के अनुसार मुंबई शहर की मीठी नदी जो कचरे के कारण अवरुद्ध हो गई है, उसने शहर के विकास में अपने 60 फीसदी जल ग्रहण क्षेत्र को खो दिया है। जबकि हम जानते हैं कि एक साफ और स्वच्छ नदी बाढ़ के पानी को तेजी से निकालने का कार्य करती है। केरल की बाढ़ की बात करें तो माधव गाडगिल कमेटी ने 2011 में पश्चिमी घाट की संवेदनशीलता पर एक रिपोर्ट सौंपी थी, जिसमें जैव विविधता के संरक्षण के संबंध में बातें कही गई थीं। इस क्षेत्र में कुछ नए औद्योगिक और खनन क्रियाओं पर रोक लगाते हुए कड़े विनियमन की बात कही गई थी। इस रिपोर्ट को गंभीरता से नहीं लेने के कारण विभिन्न मानव हस्तक्षेपों जैसे अनियंत्रित पत्थर खनन, निर्माण संबंधी गतिविधियों एवं दोषपूर्ण बांध प्रबंधन केरल बाढ़ का कारण बने। आइए अब हम शहरी नियोजन के बेहतर प्रबंधन के लिए सरकार द्वारा लाई गई कुछ महत्वपूर्ण नीतियों और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किए जाने वाले प्रयासों पर नजर डालते हैं।
गौरतलब है कि भारत के पहले नेशनल कमीशन ऑन URBANISATION ने 1988 में शहरी नीति पर रिपोर्ट सौंपी थी। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां एवं चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन लाया गया, जिसे पंचायती राज एक्ट एवं नगरपालिका एक्ट के नाम से जानते हैं। इसका उद्देश्य आर्थिक एवं स्थानीय नियोजन द्वारा गाँव एवं शहरों का विकास करना था। चूँकि भूमि राज्य का विषय है, इसलिए सिर्फ कुछ राज्यों ने ही इसे अपनाया। इससे इसके क्रियान्वयन में धीमापन आ गया। इसके बाद भारत सरकार ने जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीनीकरण मिशन 2005 अपनाया, जो अपनी तरह का पहला कदम था। 2015 में भारत सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन शुरू किया, जिसका उद्देश्य पाँच वर्षों के अंदर 100 शहरों की स्थिति में सुधार लाना था। 2015 में ही आधुनिक सुविधाओं के साथ अधिक से अधिक शहरों के विकास के लिए अमृत योजना यानी Atal mission for rejuvenation and urban transformation लाई गई। इन सब के अलावा हाल ही में केंद्र सरकार पूरे देश के लिए एक राष्ट्रीय शहरी नीति लाना चाह रही है। चूँकि शहरी विकास राज्य का विषय है, इसलिए अभी तक कोई ऐसी व्यापक राष्ट्रीय नीति नहीं बन पाई है जो शहरीकरण से संबंधित योजनाओं को बताए। बहरहाल, देश की यह प्रथम नेशनल अर्बन पॉलिसी 10 मुख्य क्षेत्रों पर केंद्रित है, जिनमें से प्रमुख हैं सहकारी संघवाद, समावेशी वृद्धि, धारणीयता, स्थानीय संस्थाओं का सशक्तिकरण, शहरी अवसंरचना वित्त प्रणाली, सशक्त शहरी सूचना प्रणाली इत्यादि। यहीं पर आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी यूएन हैबिटेट संयुक्त राष्ट्र का एक कार्यक्रम चल रहा है, जो वैश्विक स्तर पर एक बेहतर शहरी भविष्य की दिशा में काम कर रहा है। इसका लक्ष्य सामाजिक और पर्यावरणीय रूप से टिकाऊ मानव बस्तियों का विकास और सभी के लिए समुचित आश्रय प्राप्त करवाना है। गौरतलब है कि 2016 में हैबिटेट थ्री का आयोजन किया गया था, जो आवास और टिकाऊ शहरी विकास पर हरेक दो दशकों पर होने वाला संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन है। हैबिटेट थ्री में जारी न्यू अर्बन एजेंडे में बताया गया है कि 2016 से 2030 के बीच धारणीय शहरी विकास को प्राप्त करने के लिए देशों को क्या किए जाने की आवश्यकता है। भारत भी इसी एजेंडे को आधार बनाकर अपने शहरी नियोजन को आकार दे रहा है। वहीं हम पाते हैं कि यूएन के सतत विकास लक्ष्य 11 के अनुसार शहरों एवं मानव बसावटों को समावेशी, सुरक्षित, लोचपूर्ण एवं धारणीय भी होना चाहिए। आइए अब हम देखते हैं कि शहरी नियोजन के बेहतर प्रबंधन के लिए और क्या किए जाने की ज़रूरत है। शहरी नियोजन के बेहतर प्रबंधन के लिए सबसे पहले प्रभावी शहरी नियोजन में नागरिकों की भागीदारी सुनिश्चित किए जाने की ज़रूरत है, तभी विश्व स्तरीय शहरी भारत का निर्माण हो सकेगा। संविधान की बारहवीं अनुसूची के तहत सूचीबद्ध कार्यों में शहरी नियोजन, भूमि उपयोग का विनियमन और आर्थिक एवं सामाजिक विकास के लिए योजना का निर्माण करना शामिल है।
इसलिए राज्यों से उम्मीद की जाती है कि वे इन कार्यों को नगर निगम को सौंप दें। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार मेट्रोपॉलिटन सिटी में मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी के गठन की व्यवस्था की गई है, जो स्थानीय निकायों द्वारा तैयार योजनाओं को मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र में एकीकृत करेंगे। आपको बता दें कि मेट्रोपॉलिटन सिटी उन शहरों को कहा जाता है जिनकी जनसंख्या 10 लाख से ऊपर होती है। तीन लाख से ऊपर वाले प्रत्येक शहर के लिए वार्ड कमेटी के गठन की बात भी की गई है, जो नगरपालिका संबंधी कार्यों को देखेगा। इन सभी संस्थानों को नियोजन प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग बनाना जरूरी है। वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि शहरी स्थानीय निकायों के ऊपर विकेंद्रीकरण के नाम पर बहुत अधिक जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। स्थानीय निकायों के पास निरीक्षण कार्यों के लिए श्रम शक्ति की भी कमी रहती है, इसलिए पेपर वर्क में कमी लाते हुए सिस्टम को ऑनलाइन बनाने पर ध्यान देने की ज़रूरत है। वर्तमान की अप्रूवल संबंधी प्रक्रियाओं का आधुनिकीकरण भी ज़रूरी है। शहरीकरण को देश के आर्थिक विकास का अभिन्न अंग मानते हुए भारत सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग ने कुशल एवं टिकाऊ सार्वजनिक परिवहन को नीति में शामिल करने की बात कही है। नीति आयोग ने 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों के लिए एक एकीकृत महानगर परिवहन प्राधिकरण के गठन का सुझाव दिया है। ये समन्वित सार्वजनिक परिवहन योजना को तैयार करेंगे। हाल की एक रिपोर्ट में यह बात सामने आई है कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन एवं ऊर्जा उपभोग के मामले में मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ ने मेगा सिटीज़ के बनिस्पत बेहतर प्रदर्शन किए हैं। इसका कारण यहाँ जनसंख्या, यात्रा अनुपात एवं वाहनों की संख्या का निम्न होना बताया गया है। कोलकाता एवं मुंबई दोनों ने भूमि उपयोग के साथ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली को अच्छे तरीके से एकीकृत किया है। 2004 में नॉन मोटराइज्ड ट्रांसपोर्ट अपनाने वाला मुंबई पहला शहर बन चुका है। इसका उद्देश्य साइकिल ट्रैक और ग्रीन वे का नेटवर्क तैयार कर वॉकिंग एवं साइकिलिंग करने वालों की संख्या में इजाफा करना था। शहरी ताप द्वीप संबंधी चुनौतियों से निपटने के लिए दक्षिणी भारत में सड़कों को उत्तर दक्षिण दिशा में बनाने पर जोर दिया जा रहा है ताकि सीधी पड़ने वाली सूर्य की रोशनी को टाला जा सके। शहरी नियोजन में सड़कों के विभिन्न हिस्सों, छतों के ऊपरी हिस्से को सफ़ेद पेंट करने जैसे कार्यों को शामिल किया गया है, जिससे सूर्य विकिरण को अधिक से अधिक परावर्तित किया जा सके। अगर सड़कें सकरी हैं तो भवनों की ऊंचाई को सड़कों की चौड़ाई के बराबर करना भी बताया गया है। इससे ताप नियंत्रण में मदद मिलती है। निर्माणकारी गतिविधियों के समय हर सात वर्ग किलोमीटर पर जल निकाय और खुले स्थान के लिए एक वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र छोड़ना भी इसमें शामिल है। फुटपाथों का निर्माण कुछ इस तरह से करने की बात कही गई है कि बारिश के मौसम में ये जल अवशोषण में भी सहायक भूमिका निभाएं।
प्लानिंग के समय आर्थिक असमानता के मुद्दे को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है ताकि समाज का कोई भी वर्ग हाशिए पर न चला जाए, क्योंकि आपदा के समय इन वर्गों के प्रभावित होने की सबसे ज़्यादा संभावना होती है। आवासीय सुविधाओं में गरीबों के रहने के लिए ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए जहां आधारभूत सुविधाओं की कमी न हो। इंडोनेशिया में इसी प्रकार का एक सोशल हाउसिंग प्रोजेक्ट लाया गया है, जो बेहतर वायु संचार एवं गुणवत्तापूर्ण जीवन का अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करता है। गौरतलब है कि भारत की जियो टेक्टोनिक्स स्थिति में भी बदलाव आ रहा है। ऐसी स्थिति में दिल्ली में अगर एक मध्यम तीव्रता का भूकंप भी आता है तो आपदा की भयानकता का अनुमान नहीं लगाया जा सकता। राजधानी की नई निर्मित इमारतों में शायद ही नेशनल बिल्डिंग्स कोड, भारत का सुभेद्यता एटलस 2006 और भवन उप नियमों का पालन किया गया है, जहां एक तरफ शहरी बुनियादी ढांचे के निर्माण के समय भवन मानकों को भूकंप प्रतिरोध संबंधित सुरक्षा मानकों का पालन करना चाहिए, वहीं दूसरी तरफ बाढ़ आपदा प्रबंधन के समय हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि भवनों एवं सड़कों के निर्माण के लिए शहरों में स्थित परंपरागत जल निकासी तंत्रों तथा विभिन्न जल निकायों मसलन झील, तालाब और आर्द्र भूमियों का अतिक्रमण न हो। नदी तल और बाढ़ मैदानों के अतिक्रमण को रोकने के लिए रिवर रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन को प्रभावी बनाए जाने की ज़रूरत है। इसे पर्यावरण मंत्रालय ने राज्यों के लिए जारी किया था, जिसका उद्देश्य बाढ़ के मैदानों में विकास संबंधी कार्यों का विनियमन करना था। इसके साथ ही महानगरों का जल निकासी तंत्र प्रभावी होना चाहिए ताकि वर्षा का पानी तेजी से निकल सके। वर्षा के अतिरिक्त जल के संग्रहण के लिए शहरी भवनों में रेन हार्वेस्टिंग सिस्टम का अनुपालन जरूरी है। शहर में स्थित जल निकायों और जल मार्गों का समग्र रूप से सर्वेक्षण होना चाहिए। केंद्र सरकार इसरो की मदद से अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल शहरी नियोजन प्रक्रिया के आधुनिकीकरण में करना चाह रही है। नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर द्वारा शहरों का मानचित्रण किया जाएगा, जो बेहतर मास्टर प्लान तैयार करने में मदद करेगा। इससे भारतीय क्षेत्रों का अध्ययन कर बाढ़ की भविष्यवाणी की जा सकेगी। साथ ही यह शहर की ज़रूरतों का आकलन करने में सक्षम होंगे। इसरो के भुवन पोर्टल पर अपलोड किए गए शहरों के प्लान, प्रोजेक्ट संबंधी विवरण तक लोगों की पहुंच भी सुनिश्चित हो सकेगी। इन सब के साथ इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट की मैपिंग कराए जाने की ज़रूरत है ताकि पर्यावरणीय संतुलन स्थापित किया जा सके। इन सब के अलावा हमें अपनी कुछ नीतियों में परिवर्तन करना चाहिए। विश्व के कुछ देशों मसलन कनाडा के टोरंटो, अमेरिका के लॉस एंजल्स और फ्रांस के पेरिस ने इस संबंध में कुछ उदाहरण पेश किए हैं। टोरंटो ने एक खास ऊंचाई वाली सभी नई इमारतों में ग्रीन रूफ का निर्माण करना अनिवार्य बना दिया है। वहीं पेरिस ने एक कानून पारित कर हरित छतों के साथ साथ कमर्शियल इलाकों की इमारतों पर सोलर पैनल लगाना अनिवार्य कर दिया है। भारत को इन देशों से सीखने की ज़रूरत है। इसके साथ ही अपने देश में शहरी विकास योजनाओं के लिए अपनाए गए टॉप टू डाउन दृष्टिकोण के अपेक्षित परिणाम न मिलने के कारण अब बॉटम टू अप दृष्टिकोण को बढ़ावा देने की ज़रूरत है।
निष्कर्ष की बात करें तो हम जानते हैं कि नगरीकरण विकास प्रक्रिया का ही एक अंग है, लेकिन इन शहरों का विकास आर्थिक समृद्धि, रोजगार परक सामाजिक परिवर्तन, पर्यावरणीय निम्नीकरण से निपटने वाला अपशिष्ट प्रबंधन तथा स्थानों के उचित प्रयोग पर आधारित होना चाहिए। इसके लिए हमें एक ठोस शहरी नियोजन की तरफ सोचना होगा। साथ ही साथ हमें ग्रामीण विकास की ओर भी ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि शहरों पर दबाव कम पड़े। नागरिकों की सक्रियता एवं बेहतर सुविधाओं की मांग भी शहरों को सही आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। आइए नोट करें आज का सवाल। सवाल है, भारत की राष्ट्रीय शहरी नीति के निर्माण क्रम में यूएन हैबिटेट और धारणीय विकास लक्ष्य 11 के आदर्शों के पालन की आवश्यकता पर प्रकाश डालें। साथ ही इन्हें प्राप्त करने की दिशा में प्रौद्योगिकी की संभावित भूमिका को भी स्पष्ट करें।